अध्याय नौ अध्याय हो गई और उस धुए में से प्रित्वी पर टिड्डिया निखे और उन्हें प्रित्वी के बिच्चू किसी शुक्ति दी गए और उनसे कहा गया कि ना प्रित्वी की खास को, ना किसी हर्याली को, ना किसी बेड को हानी पहुचाव केवल उन मनुष्यों को, जिनके माथे पर परमेश्वर की मुहर नहीं है और उन्हें मार डालने का तो नहीं, पर पांच महिने तक लोगों को पीडा देने का भी आड़ दिया है उनकी पीडा ऐसी थी, जैसे पिच्छू के डंक माने से मनुष्य को होती है उन दिनों में मनुष्य मृत्यों को ढूंडेंगे और ना पाएंगे और मरने की लालसा करेंगे और मृत्यों उनसे भागेगी और उन टिड्डियों के आगार लड़ाई के लिए तैयार किये हुए खुडों के से थे और उनके सिरों पर मानों सोनी के मुपुट थे और उनके मुँ मनुष्यों के से थे और उनके बाद स्त्रियों के से और दात सीहों के से थे और वे लोहे किसी जिलम पहने थे और उनके पंखों का शब्द ऐसा था जैसा रथों और बहुत से घोड़ों का जो लड़ाई में दाड़ते हों और उनकी पूँच बिच्छों किसी थी और उनमें डंक थे और उन्हें पांच महिने तक मनुष्यों को दुख पहुचाने की जो सामर्थ थी वो उनकी पूँचों में थी अथा कुंड का दूत उन पर राजा था उसका नाम इब्रानी में अब्डौन और यूनानी में अपुल योन है पहली विपत्ती बीथ चुकी देखो अब इसके बाद दो विपत्तियां और होने वाली है और जब छट्वे स्वर्ग दूत ने तुरही भूकी तो जो सोने की वेधी परमेश्वर के सामने है उसके सींगों में से मैंने ऐसा शब्द सुना मानो कुई छटवे स्वर्ध दूद से जिसके पास तुरही थी कह रहा है कि उन चार्ध स्वर्ध दूदों को जो बड़ी नदी फुराद के पास बधे हुए हैं खोल दे और वे चारों दूद खोल दिये गए जो उस घड़ी और दिन और महिने और वर्ष के लिए दीस करोर थी मैंने यमकी गिनिती सुनी और मुझे इस दर्षन में खोडे और उनके ऐसे सवार दिखाई दिये जिनकी जिल में आग और धूमर कांथ और गंधक कीसी थी और उन खोडों के सिर सिहों के सिरों जैसे थी और उनके मुँ से आग और धुवा और कंधक निकलती थी इन तीनों मैयों अर्थार्थ आग और धुवे और कंधक से जो उसके मुँ से निकलती थी मनुष्यों की एक तिहाई मार डाली गई क्योंकि उन घोडों की सामर्थ उसके मुह और उनकी पूछों में थी इसलिए कि उनकी पूछें सापों किसी थी और उन पूछों के सिर भी थे और इन ही से वे पीड़ा पहुँचाते थे और बाकी मनुश्यों ने जो उन मरियों से ना मरे थे अपने हाथों के कामों से मन ना फिराया के दुष्टात्माओं की और सोने और चांदी और पीतन और पत्थर और काठ की मूर्तों की पूजा ना करे जो न देख न सुन न चल सकती हैं और जो खोन और टोना और वेभीचार और चोरियां उन्होंने की थी उन से मन ना फिराया